तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। Define asexual reproduction, describe two methods of asexual reproduction in animals. तो जो हमारे यहाँ पे asexual reproduction होता है वो यहाँ पे न्यू ऑर्गेनिज्म को जो प्रोड्यूस करता है वो यहाँ पे सिंगल पेरेंट के द्वारा कर पाता है। इसमें हमारा यहाँ पे कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं होता सेक्स सेल्स का और गैमेट्स का। और जो हमारे यहाँ पे न्यू ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, एग्जैक्टली आइडेंटिकल होगा अपने पेरेंट के। और asexual reproduction के यहाँ पे दो मोस्ट कॉमन मेथड्स होते हैं। एक तो हमारे यहाँ पे क्या होता है, बाइनरी फिशन होता है, और दूसरा हमारे यहाँ पे क्या होता है, बडिंग होता है। और जो हमारे यहाँ पे बाइनरी फिशन होता है वो यहाँ पे क्या होता है, फुल ग्रो होने के बाद वो यहाँ पे स्प्लिट हो जाता है और वो यहाँ पे क्या करता है, एक तरह से अपने क्लोन को ही क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। जैसे कि यहाँ पे अमीबा का एग्जाम्पल दे रखा है, ये हमारे यहाँ पे क्या है, पेरेंट अमीबा है। सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, ये फुल ग्रो करेगा। फुल ग्रो होने के बाद सबसे पहले इसका जो यहाँ पे न्यूक्लियस है वो यहाँ पे सेपरेट होना चालू करेगा। न्यूक्लियस सेपरेट होने के बाद इसका जो यहाँ पे साइटोप्लाज्म है वो यहाँ पे सेपरेट होगा और उसके बाद ये यहाँ पे क्या होगा, दो डॉटर सेल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। और यहाँ पे जो दोनों डॉटर सेल्स है वो यहाँ पे एग्जैक्टली आइडेंटिकल ही दिखेंगे आपको। अब हम यहाँ पे सेकंड वाले की बात कर लेते हैं, बडिंग की। तो बडिंग का जो यहाँ पे प्रोसेस होता है वो यहाँ पे किस में होता है, हाइड्रा में होता है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, हाइड्रा है। तो हाइड्रा में स्टार्टिंग में यहाँ पे क्या होती है, बड की फॉर्मेशन होती है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, बड्स निकलेगा। बड्स यहाँ पे क्या होगा, धीरे धीरे करके ग्रो करेगा और उसके बाद वो यहाँ पे क्या होगा, दूसरा यहाँ पे हाइड्रा प्रोड्यूस कर देगा। तो ये वाला हमारे यहाँ पे क्या है, पेरेंट हाइड्रा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ये वाला हमारे यहाँ पे क्या है, पेरेंट हाइड्रा है और ये हमारे यहाँ पे क्या है, बर्ड है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, बर्ड है। और इसके बाद यहाँ पे धीरे धीरे ग्रो होके ये हमारे यहाँ पे न्यू हाइड्रा प्रोड्यूस कर देगा। क्या करेगा यहाँ पे, ये न्यू हाइड्रा प्रोड्यूस करेगा। उसके बाद ये हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा, अलग हो जाएगा। और जो यहाँ पे सेपरेट होके अलग होगा हाइड्रा वो भी यहाँ पे एग्जैक्टली क्या होगा, सेम ही दिखेगा। तो होप आपको इस क्वेश्चन का जवाब मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।